यह गाय हमारे यहां परसों आई है किसी को दिखा इसके पैर में चोड लगी थी और वो भले लोग इसको हॉस्पिटल ले गए वहां पे इस गाय की एंप्यूटेशन हो गई तो इसका एक पैर उन्होंने काट दिया और यहां पे उन्होंने रिकवर्विली के लिए छोड़ हम भी यहां पर एक छोटा क्लीनिक चलाते हैं अब यह गाय खड़ी नहीं हो सकती यह 200 किलों से उपर है यह तीन पैरों पर अपना बोज ले ही नहीं सकती और अगर आप यह बैठी रहेगी तो थोड़ टाइम में इसको ब्लोटिंग हो जाएगी क्योंकि इनका डाइजेस् अब यह ब्लोटिंग हो जाएगी और दूसरा यह क्योंकि जहां पे इसका इंसीजन हो रखा है जाहां पे इसका बैर काटा है वह अब दीरे दीरे वहां पे इन्फेक्शिंग होना शूरू हो जाएगा और अब मेरे बताइए कि मेरे पास कोई स्वियूशन नहीं है और कर रहे हैं और इतने केसे आते हैं अब तो हमने यह कहाए कि जो गाये नहीं बच सकती है आप उसको यहां प्लीज मत लाओ क्यूंकि मतलब जब गाये की डेथ हो जाती है तो हमाई पास उसकी डेट बॉड़ी को भी डिस्पोज करने का कोई प्रावधान नहीं है पाकिस्तान वाले थोड़ा चोड़ के जा रहे हैं यहां कहीं डेरी वाले हैं जब गाये बूड़ी हो जाती है तीन-चार साल बाद दूद देना कम कर देती है वो बूड़ी गाये सड़क पे हर साल वो गाये को सुई लिदवा के प्रेगनेट करते हैं नैचुरली नहीं होती है इंप्रेगनेशन जो है वो उसको इंप्रेगनेट करते हैं उसके बाद बचड़ा होता है बचड़ा उनके लिए वैसे ही उसलेस है वो उसक पेर काल देता है? हमारे यहां गाय आई है, जिसका बेट फार दिया, इक पेसे हमारे यहां घाय आई है, जिस पर उबलता पाणी डाल दिया, बैटरी ऐसे डाल दिया, और ये वो प्रॉडक्स हैं दूढ ही जिसको में जूढ बता आगे हैं कि हमारे लिए हेल्दी हैं, एक ताइम पर थे हेल्दी, कृषिण जी के टाइम पर हेल्दी थे, यह जब किसान थी सारे, भारत की सारी पॉप्लेशन किसान थी तो थे यह हेल्दी, आज जब हमारा आठ हम किसी कुरसी पे बैठे होते हैं तो हमें दूद्ध की बचता ही नहीं है इन फैक्ट इरेक्टाइल डिस्फिंक्शन है आज तीसरे लड़के को ओवेरियन कैंसर इतना पॉपुलर है मोटापा बढ़ रहा है हर किसी का पेट खराब रहता है यह हमारी डाइट की वज़ासे ह लोग करते हैं कि दूद से हडिया मजबूत होती है यह 1970 में कमर्शियल स्लोगन था दूद बेचने के लिए और हम बेब बन गए हम तो सारे दूद बीके बढ़े हैं लेकिन आज की रेट में 50 से उपर कोई भी लेडी है वो बाथरूम में अगर स्लिप करती है तो उसकी हड और इनकी हेल्ट के रिए दूद घी कम करिये तो है